दोस्तों गर आप भी आईपियल क्रिकेट देखने के शौकी है न तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों जैसा कि आप जानते ही हैं कि आईपियल बहुत ही जल्द शुरू होने वाला है आईपियल से शुरू होने से पहले ही कई देश और दुनिया के दिकच खिलाडियों ने आईपियल विजेता टीम की पहले से ही बविश्यवानी कर दी है इसी बीच ऑस्टेलिया के महान बलिबास डेविड वार्णर ने भी बताया कि ये टीम आईपियल जीच सकती है दोस्तों आपको इस वीडियो में ये तो बताएंगे कि डेविड वार्णर ने किस टीम के जीतने की वविश्यवारी की है लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है डेविड वार्णर और रोहित शर्मा में से शांदार गेदबास शांदार बलिबास कौन है इसका जवाब हमें नीचे दिये के कमेंट बॉक्स में जरूर थे दोस्तों डेविड वार्णर पहले संडराइजर्स हैदराबाद के लिए खेला करते थे और वहाँ पर उनका प्रतरशन बहुत ही शांदार रहता था डेविड वार्णर ने संडराइजर्स हैदराबाद के लिए कफ्तानी करते हुए बहुत ही मुकाबले जीते हैं और एक बार तो संडराइजर्स हैदराबाद को आईपियल चेंपियन भी बनाया है हम बात कर रहे हैं 2016 की 2016 में फाइनल मैच संराइजर्स हैदरबाद और रोयल चलेंजर्स बैंगलॉर का मुकाबला हुआ था तो वो मुकाबला संराइजर्स हैदरबाद की टीम ने रोयल चलेंजर्स बैंगलॉर की टीम को हरागर अपने नाम कर लिया था साथ ही साथ IPL का खिताब भी जीत लिया था इतना ही नहीं दोस्तों संराइजर्स हैदरबाद के लिए डैविड वार्नर बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी भी किया करते थे डैविड वार्नर एकलोते ऐसे बल्लेबाज है बेहद शांदार है लेकिन डैविड वार्नर के इतना ज्यादा काबिल होने के बावजूद भी संराइजर्स हैदरबाद की टीम ने उनको रिलीस कर दिया अब डैविड वार्नर दिल्ली कैपिटल की टीम के लिए खेल रहे हैं और उन्होंने आईपियल चैंपियन टीम की कोशना भी कर दी है उन्होंने काये कि कुछ भी हो जाए इस साल आईपियल तो दिल्ली कैपिटल्स की टीम ही जीतेगी ये आईपियल में इतिहास में एक नया रिकॉर्ड बन जाएगा और दिल्ली कैपिटल्स के नाम भी एक IPL ट्रॉफी हो जाएगी मैं अपने टीम दिल्ली कैपिटल्स को IPL ट्रॉफी जिताने की पूरी कोशिश करूँगा इसके लिए चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े मैं अपने आपका 100% दिल्ली केपिडल्स की टीम को आई पिल का खताब जिताने में लगा दूँगा फिर दोस्तों और डेव गॉटनर ने बताया कि दिल्ली केपिडल्स की टीम के पास एक से बढ़कर एक शानदार बल्लेबास है जो कि अकेले दम पर मैच को पलड सकते हैं उनके पास अरीशा पंदर पृत्वी शौज जैसे युवा बल्लेबास भी हैं जिन्होंने आई पिल में कई रिकॉर्ड अपने नाम की है इसके बाद उन्होंने बताया कि उनकी गेनबासी में भी काफी गहराई है उनके पास अक्षर पटेल जैसे शानदार गेनबास भी है जो कि अपनी गेनबासी के दम पर दूसरी टीम को दस्तगर देते हैं और मैच जीत लेते हैं दोस्तों ये थी आस्टेलिया के महान बलेबास और संटराइजर्स हैदराबाद के पूर्व कब्तान डैविट वार्नर की आईपिल विजेता टीम को लेकर भविश्यवाणी दोस्तों वैसे आपको क्या लगता है कि दिल्ली केपिल्स की टीम सच में इस बार आईपिल का पहला खिताब जीत पाएग या नहीं अपनी राए नीचे दिये के कमेंट बॉक्स में जरूर दे और ऐसी शांदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद